इस वक्त में बिले पाले पुर्विधान सभा मौझूद हूँ इस बिले पाले पुर्विधान सभा की बात करें तो उत्तर मध्ध मुंबई के पुरुसान सब्रिया दज्य हमारे साथ जोड़ रही है यहां पर बिले पाले की बात करें तो बिले पाले पुर्विधान सभा में से कांग्रेस को मिदवार जैनती शुरुया जी ने अपने केंद्री काराला का उद्गाटन किया है हमारे साथ इस पर बाचीत करने के लिए मुझूद है उत्तर मध्ध मुंबई के पुरुसान सब्रिया दजी प्रिया दजी आपने जिस प्रकार से हां पर आप बहुत बड़ी बात कही है मैंने हमेश्या ये बिलीफ करती हूँ कि कुछ नामुमकिन नहीं है हमने ये पहले भी से जीता है और ये बहुत अच्छा मौका है हमारे लिए एक अच्छेsto इमफार है आज एक आम आदमी खुश नहीं है, जो आप देखें कि देश की हालात क्या हुए है, यह आम आदमी को असर कर रहा है, वो अभी बड़ी बातें छूट गई है, त्री सेवेंटी का क्या हुआ, इसका क्या हो गया, लेकिन आज एक गरीब इंसान, अगर उसके पास घर में पैस से नहीं है, वो सोचने लगेगा, कि हमने कहां से गल्ती की है, आज PMC बैंक का गुठाला आप देखिए, उसमें गरीब मारा जा रहा है, अमीरों को तो कुछ हो नहीं रहा है, तो मैं समझती हूँ कि यह एक सिचुएशन है, और जो बीजेपी नहीं बनाई है, यह उनको य तरीके से वो लोगों का जो है, वो डाइवर्ट कर देते हैं, अटेंशन, कि लोग भूल जाएं कि अर्थविवस्ता क्या है इस देश की, लेकिन फिर बात है करने लगेंगे कश्मीर की या 370 की, तो मैं समझती हूँ यह डाइवर्जिन जो करते आ रहे हैं वो, आज लोग समझ गए हैं, कि हमें चाहिए कि हमारी जिन्दगियों का क्या हो रहा है, और मुझे पूरा यकीन है कि इस बार हम जरूर कोशिश करेंगे कि और यह लडाई कभी खतम नहीं होगी, यूनों ऐसा नहीं कि यह लडाई तब तक जारी रहेगी, जब तक लोग तंत्र जिन्दा जेंती सफ़ाज से लोग को ही चूने, क्योंकि जैनती सिरोया जी एक सक्षम कारे करता रहे हैं, बहुत सालों से एक सक्षम कारे करता रहे हैं अगर आपने देखा कि यहां सब कारे करता जुड़े हैं यह शायд पहले होता नहीं है, यो घुあー, कारे करता के अंदर ये थोड हमारी नहीं है लडाइन को सब्सक्राइब करने के लिए जो कि राजस्थान से पूर बिधाग रह चुके हैं निरा दंगी जी क्या कहना चाहें कि बिले पारले की जनता के लिए और यहां के उमीदवार है जन्ती सुरोया जी के उनके लिए क्या कहना चाहें लंबे समय से यहां पर चल रहा है कि बीजेपी हावी है बीजेपी का कैंडिड जीत रहा है पर समस्ता हूं इस बार बदलाव है जनता के अंदर भी एक सोच है बदलाव लाने की जनता क्योंकि बड़े मुद्दे जी-स-टी ऐस तरह के मुद्दे बले ही आम जनता से लाव है आज भी है और पहले भी था ऐसी पर elsthis के अंदर जिड़े मुद्दों eजहां जनता की तक्लीफ payment करने की जैन पाफ होनी चाहिए थी उन्सको उससे ब्रहमित्च करने का काम भार्धि जैन्ठा पार्टी ने किया है थी n qi3017 rep 對啊 seating's time जो है जो है आम जनता को छोटी चोटी उनकी जो मूल्भुत समस्या हैं उनसे उनको भ्रमित करने के लिए इस तरह की योजनाय वो लाई जाती है राममंदी रिशु है क्यों नहीं बना दिया आप तक तो मैं समस्ता हूं कि जनता को इस बात को समझना चाहिए कि वो लोग जो है सिर्फ लच्छेदार भाशन दे करके जनता को प्रमित करने का काम कर रहे हैं जनता को समझना होगा और जनता को अब सही विकल्प चुनना होगा और सही विकल्प मैं समस्ता हूं कि विले पारले के अंदर कॉंग्रेस पार्टी है चेंती सिरोया है राजस्थान के बहुत से लोग यहाँ पर हैं बहुत से वोटर हिया हैं लंबे समय से यहाँ बच गए हैं कुछ लोग जॉब कर रहे हैं कुछ लोग यहाँ पर विवसाय कर रहे हैं तो मैं समझता हूँ कि उन तमाम लोगों से लगातार मैं समपर्क में हूँ बहुत से लोग मेरे विदानसभा शेत्र के भी यहाँ पर है पालीज, सिरोही और जालोर जिले से काफी लोग है यह पर प्रवासी राजस्थानी जो है उनसे लगातार हम लोग संपक्र कर रहे हैं उनका इस बार मानस है कि इस बार हम लोग निशित रूप से वो है अशोग घलोध गौर्मेंट को भी देख रहे हैं घलोध साब को देखते हैं कि राजस्थान के अंदर जब भी दिक्कत या तकलीफ या कोई जोरत पड़ी है उन को भी तो वो राजस्थान में उनकी हर समस्था का निवारण हल हुआ है वही हल और निवारण उनकी तकलीफों के अंदर जो है भागिदार बनने का काम कॉंग्रेस यहां भी करेगी ऐसी सोच के साथ में वो कॉंग्रेस से पूरी तरीके से जुड़ गए हैं और निशित र बात करने के लिए आपने देखा निवारण दांगी ने जिस प्रकार से कहा कि राजस्थान के प्रवासी समाज इस बार जो है बिले पाले बिदानसभा में कांग्रेस को उटिंग करेगी कि मैं परसंनें सिंग के साथ रितेस पाठाक खबर इना